इंटरनेशनल मार्केट में cotton के दाम तीन महीनों के निचले स्तरों पर पहुंच गए हैं। इंटरनेशनल मार्केट में कीमतों में दबाव देखने को मिल रहा है। जनवरी 2024 से अब तक cotton के दाम करीब 20 फीसदी तक गिरे। cotton का भाव छियासठ डॉलर के नीचे फिसल गया। फरवरी में cotton के दाम 107 डॉलर के पार निकले थे। cotton की बुआई के आंकड़ों पर नजर डालें तो 2 सितंबर 2024 को cotton की बुआई 111.74 लाख हेक्टेयर में हुई, जबकि साल 2023 में समान अवधि में 123.11 लाख हेक्टेयर में बुआई हुई थी। वहीं 27 सितंबर तक देश में 112.95 लाख हेक्टेयर में cotton की बुआई हुई है, जबकि 2023 में इस दौरान 123.71 लाख हेक्टेयर में cotton की बुआई हुई थी। गौरतलब है कि cotton उगाने वाले बड़े राज्यों में गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान और कर्नाटक का नाम आता। cotton एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट अतुल गणात्रा की माने तो देश में cotton को बढ़ावा देने की जरूरत है। इस साल 113 लाख हेक्टेयर में अब तक cotton की बुआई हुई है। उनका कहना है कि cotton की बुआई पाँच सालों के औसत से तेरह फीसदी कम है। भारत में cotton का उत्पादन सबसे कम है। नॉर्थ इंडिया में तीस फीसदी बुआई कम हुई है। गुजरात में भी बारह फीसदी बुआई कम हुई है। मध्य प्रदेश cotton एसोसिएशन के पूर्व उपाध्यक्ष कैलाश खंडेलवाल की माने तो इस वर्ष cotton का रकबा कम होने के बावजूद उत्पादन बेहतर है। आगे आने वाले समय में भी आवक अच्छी रहने की संभावना है, जिससे किसानों को अच्छे भाव मिलेंगे। उनका मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों के चलते इस वर्ष कपास के भाव तेज बने रहेंगे। Bureau report, market times TV.